कोविड के पेशेंट जिनको खांसी की प्रॉब्लम रह गई है कि हल्का हल्का उनको धसका होता रहता है, उनका कोविड ठीक हो चुका है, कोरोना वायरस का इन्फेक्शन हुआ था, वो अब ठीक हैं, बट उनको हल्का हल्का धसका रहता है, दिन में तीन चार बार उठ जाता है और वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, कंटिन्यूसली उनको खांसना पड़ता है। तो एक पेशेंट से ही मैंने अपना एक्सपीरियंस किया है। तो ये मेडिसिन खैर मुझे पहले पता था, इसमें मैं आपको एलोपैथिक मेडिसिन बताने वाला हूँ। केवल दो टैबलेट आप खाइए, दो तीन दिन खाइए, आप ठीक हो जाएंगे। हुआ कि एक पेशेंट अपने जानने वाले हैं, उनको जो कोविड का इन्फेक्शन हुआ था और एज होगी थर्टी फाइव के लगभग, तो उन पेशेंट को धसका रह गया कि खांसी का जो है धसका रह गया और सूखी खांसी का, जो कि बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम है कोविड की कॉम्प्लिकेशन में, पोस्ट कोविड के सिम्टम में। तो उनको मैंने कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन दी, बट उनको रिलीफ नहीं मिला। तो फिर नेक्स्ट हफ्ते जब वो आए, नेक्स्ट वीक जब वो आए, फिर मैंने उनको कुछ मेडिसिन दी होम्योपैथिक, उनको रिलीफ नहीं मिला। तो उन्होंने जो है सिंपली अस्पताल में जाके, <clears throat> government hospital में जाके उन्होंने अपना एक्सरे वगैरह करवाया और पोस्ट कोविड के सिम्टम्स ही जो है डॉक्टर्स ने बताए वहाँ पे। उसके बाद में उन्होंने जो है उनको दो टैबलेट दी, एक एंटीहिस्टामिनिक टैबलेट दी और एक जनरली विटामिन सी की टैबलेट दी। एंटीहिस्टामिनिक मीन्स कि कोई ऐसी टैबलेट जो कि आपकी बॉडी के अंदर हिस्टामिन कम करे, जो एंटी एलर्जिक हो। तो इसमें से citrizine, लिवोसिट्राजिन और मोंटेलुकास्ट वगैरह ये हो सकती है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि आपको अगर ये प्रॉब्लम है और आपने बहुत सारी मेडिसिन यूज़ कर ली हैं, तो आप जो है दो दिन ये मेडिसिन आप खा के देखिए, अगर आपने अभी तक यूज़ नहीं की है। आपको विटामिन सी लानी है जो कि लिमसी होती है, लिमसी के नाम से आपको मिल जाएगी या सिलिन के नाम से मिल जाएगी, 500 हंड्रेड एम जी में आपको मिलेगी। आप इसको ले आइए। इसको आपने सुबह शाम सुबह शाम एक एक गोली खाना है। लिमसी मिलती है तो आप इसको ऐसी खा लीजिए, सिलिन मिलती है तो आप पानी के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो एक एक गोली सुबह शाम आप इसको खा लीजिए। जो आपको लानी है वो citrizine या लिवोसिट्राजिन में से आप एक ले आइए, ठीक है, कोई सी भी एक ले आइए जो भी आपको मिलती है। तो citrizine जैसे सपोज़ कीजिए आप ले आइए, इसकी केवल तीन टैबलेट आप लाइए और ये आपने रोज़ रात को सोते समय ऐसी जनरली पानी के साथ आपको यूज़ करनी है, नॉर्मली पानी के साथ यूज़ करनी है। तीन दिन तक आप ये दोनों चीज़ें कीजिए, विटामिन सी सुबह शाम सुबह शाम, रात को citrizine की एक गोली, ठीक है, citrizine 5 में या टेन में आप ले आइए। ओके, तो बस यही यूज़ कीजिए, आपकी जो कंडीशन है ठीक हो जाएगी, कोई चिंता वाली बात नहीं है। कंडीशन ठीक नहीं होती तो आप अपने नियरेस्ट डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope video आपको अच्छा लगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.